किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे कपास की कुछ पछेती किस्में या कुछ यूं कहें कि बालू व रेतीली भूमि के लिए जो हल्की मिट्टी होती है उसके लिए, खास करके ऐसी मिट्टी राजस्थान में और राजस्थान के साथ जो पंजाब की कुछ सीमा लगती है या हरियाणा की कुछ सीमा लगती है, मध्य प्रदेश का एरिया इसके अंदर ले सकते हैं। ऐसी मिट्टी के अंदर किसानों को बहुत बड़ी समस्या आ रही है कि वो ये बात सिलेक्ट नहीं कर पा रहे हैं कि कपास की कौन सी किस्म लगाई जाए। तो इसके ऊपर आज हम संपूर्ण बात करने वाले हैं। मैं करीब करीब चौदह पंद्रह किस्में आपको बताने जा रहा हूँ अलग अलग कंपनियों की, जो कि आपको एक नहीं तो दूसरी, दूसरी नहीं तो तीसरी, कोई ना कोई किस्म आपको मार्केट से मिल जाएगी। तो मैं हूं एल आर चौधरी, आप देख रहे हैं Kheti Discovery. सबसे पहले चलते किसान भाइयों राशि सीड कंपनी की वैरायटी की बात करते हैं। राशि सीड कंपनी की अगर आपको किस्म लेनी है तो आप 602, 650 और 776 किस्म ले सकते हैं, यानी कि 602, 650 और 776, ये तीन किस्में राशि सीड की हैं, आप इन्हें ले सकते हैं। तीनों किस्मों तीनों किस्म करीब करीब ऑलराउंडर किस्में हैं। तीनों किस्मों की करीब करीब अगर बात करें तो ये तीनों किस्में हल्की बालू रेतीली भूमि के अंदर जहां फुहारे से ड्रिप इरिगेशन से खेती होती है वहां पर आप इन किस्मों की बुआई कर सकते हैं। ये किस्में पछेती आप 30 मई तक या कुछ यूं कहें कि 10 जून तक भी आप इन किस्मों को लेट तक भी लगा सकते हैं। किस्में आपको धोखा नहीं देंगी। इस तीनों किस्मों की करीब करीब जो हाइट है वो छः फुट के आसपास है। तीन से चार पानी की सिंचाई की इन्हें ज़रूरत पड़ती है। नहरी पानी तीन सिंचाई की ज़रूरत पड़ती है। फुहारे के अंदर आप पाँच से छः ड्रिप इरिगेशन से इनकी सिंचाई कर सकते हैं। पत्ते इनके मोटे होते हैं, टिंडे का साइज़ काफ़ी बड़ा होता है और चुनाई में भी काफ़ी आसान किस्म होती है ये वाली। अगर किसान भाइयों इनकी टोटल टाइम की बात करें तो करीब करीब 160 से पैंसठ दिनों की टोटल तीनों किस्में है, जो एवरेज 160 से पैंसठ दिनों की किस्म है। अगली किसान भाइयों बात करें तो यूएस एग्रीसीड की इक्यावन और इक्यानवे किस्म, दो किस्में हैं। यूएस एग्रीसीड की 51 और 91, ये दो किस्में भी रेतीली बालू व Halki Bhumi के अंदर कामयाब किस्में हैं। इन किस्मों को भी आप अगेती, मध्यम और पछेती समय के अंदर लगा सकते हैं। इनके ऑलराउंडर किस्में हैं ये भी। इन किस्मों की हाइट करीब करीब छः फुट के आसपास है। पत्ता मोटा होता है, टिंडे काफ़ी बड़े होते हैं और तीन से चार सिंचाई की इन्हें ज़रूरत पड़ती है। अगर बारिश हो जाए तो तीन सिंचाई में भी काम चल जाता है और ड्रिप इरिगेशन के अंदर पाँच से छः सिंचाई आप ड्रिप से इसकी कर सकते हैं। किसान भाइयों राशि की अगर, अगर उन किस्मों की अगर बात करें और जो तीन किस्में थी और यूएस एग्रीसीड की इन किस्मों की बात करें तो एवरेज इनका जो उत्पादन है वो 10 से 11 क्विंटल प्रति एक एकड़ है। अधिकतम उत्पादन की अगर बात करें तो 13 से 14 क्विंटल 15 क्विंटल तक ये उत्पादन दे देती है। बहुत ही अच्छी किस्में है। किसान भाइयों, अगर अगली किस्म की बात करें तो अगली किस्म है विख्यात कृषि धन की। किसान भाइयों, आजकल कृषि धन की विख्यात वैरायटी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रही है। अच्छा मार्केट के अंदर इस किस्म ने होल्ड बनाया है। इसकी खूबी ये है कि ये बहुत ही कम सिंचाई में, यानी कि अगर बारिश हो जाए तो कहते हैं कि दो सिंचाई के अंदर भी ये जो है बहुत अच्छी हो जाती है। तीन से चार सिंचाई बहुत ज़्यादा काफ़ी रहती है इसके लिए। हाइट अच्छी है, करीब करीब सात से आठ फीट तक इसकी हाइट कई जगह देखी जा चुकी है। टिंडे का साइज़ काफ़ी बड़ा होता है, करीब करीब छः ग्राम का बोल होता है और उत्पादन में भी ये किस्म जो है करीब करीब ग्यारह से बारह क्विंटल एवरेज रहती है और हाईएस्ट के अंदर भी चौदह से पंद्रह क्विंटल इसका यील्ड जो देखा गया है। बहुत ही अच्छी किस्म है किसान भाइयों, ये भी रेतीली व बालू मिट्टी के लिए। किसान भाइयों, अगर अगली किस्म की बात करें तो अगली किस्म है निजीवुडू की मोती। ये किस्म भी बहुत अच्छी किस्म है। इस किस्म को भी आप भारी, मध्यम व हल्की बालू मिट्टी के अंदर आप इसकी बुआई आप कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी हाइट है इसकी और तीन से चार सिंचाई के अंदर ये कामयाब किस्म है। यह किस्म भी बहुत सारी बीमारियों के प्रति सहनशील किस्म है। किसान भाइयों, अगर अगली किस्म की बात करें तो अगली किस्म है सुपर सीड की कथा। कथा के आजकल काफ़ी ज़्यादा चर्चे हैं क्योंकि कथा ने अपना जो है काफ़ी होल्ड किसानों के अंदर बना लिया है। काफ़ी विश्वसनीय किसानों के लिए ये वैरायटी हो गई है। कथा किसान भाइयों, रेतीली बालू मिट्टी के लिए, हल्की भूमियों के लिए बहुत ही कामयाब किस्म है। ये तीन से चार पानी सिंचाई की से ज़रूरत पड़ती है, कम सिंचाई की ज़रूरत पड़ती है। अगर बारिश हो जाए तो तीन सिंचाई इसके लिए काफ़ी रहती है। का पत्ता काफ़ी मोटा होता है, टिंडे काफ़ी बड़े होते हैं और लड़ीदार टिंडे इसके अंदर लगते हैं। टाइम से फल और फूल उठाना शुरू कर देती है, यानी कि किसी भी हालत में ये किस्म किसानों को धोखा नहीं देती है। इसकी हाइट भी करीब करीब छः फुट के आसपास है और किसान भाई यील्ड भी इसकी है जो दस से ग्यारह क्विंटल प्रति एकड़ एवरेज है और हाईएस्ट की बात करें तो करीब करीब तेरह से चौदह क्विंटल इसका जो वजन है। बहुत अच्छी किस्म है सुपर सीड की कथा। किसान भाइयों, अगर अगली किस्म की बात करें तो अगली किस्म है क्रिस्टल कंपनी की इकहत्तर बहत्तर, यानी कि सेवन वन सेवन टू। किसान भाइयों, ये पहले बाहर कंपनी की आती थी, आजकल इसको क्रिस्टल ने हायर कर लिया है तो क्रिस्टल के नाम से जानी जाती है। आजकल एस पी इकहत्तर और बहत्तर के नाम से जानी जाती है। ये भी कम पानी की किस्म है, बहुत ही अच्छी किस्म है। टिंडे इसके भी काफ़ी नज़दीक लगते हैं। टिंडे का साइज़ करीब करीब पाँच ग्राम के आसपास होता है और तीन से चार सिंचाई की इसे ज़रूरत पड़ती है। हाइट भी काफ़ी अच्छी है इसकी, करीब करीब जो हाइट की बात करें तो साढ़े पाँच से छः फुट के आसपास इसकी हाइट है और जो दस से ग्यारह क्विंटल प्रति एकड़ इसका जो उत्पादन रह जाता है, हाईएस्ट की बात करें तो तेरह से चौदह क्विंटल इसका वजन है। काफ़ी अच्छी पॉपुलर वैरायटी है किसानों के अंदर और काफ़ी अच्छी किस्म है। किसान भाइयों, अगर अगली किस्म की बात करें तो अंकुर सीड की है अजय पाँच सौ पचपन। जी हाँ, अजय ट्रिपल फाइव, ये भी काफ़ी अच्छी किस्म है। इस किस्म को आप बालू, रेतीली व जो हल्की ज़मीन की अगर बात करें, हल्की भूमि की बात करें तो उसके अंदर ये कामयाब किस्म है अंकुर सीड की। यह किस्म राजस्थान के अंदर फुहारा इरिगेशन के अंदर भी काफ़ी कामयाब किस्म है। इस किस्म का टिंडा काफ़ी बड़ा होता है, करीब करीब पाँच ग्राम का होता है और पत्ते बड़े होते हैं, हाइट अच्छी रहती है, पाँच से साढ़े पाँच छः फुट तक इसकी हाइट चली जाती है और तीन से चार सिंचाई के अंदर ये कामयाब किस्म है। फल और फुल टाइम से उठाना शुरू कर देती है, जिस कारण किसानों को धोखा नहीं देती है, वह झुलस रोग इस वैरायटी में नहीं आता है। किसान भाइयों, अगर अगली किस्म की बात करें तो अगली किस्म है अजीत सीड की एक सौ पचपन यानी कि वन डबल फाइव और एक सौ सतहत्तर यानी कि वन डबल सेवन। ये दोनों किस्म हल्की बालू व हल्की सॉरी रेतीली मिट्टी के अंदर कामयाब किस्में हैं। ये किस्में भी तीन से चार सिंचाई की ज़रूरत पड़ती है इन्हें। पत्ते काफ़ी बड़े होते हैं, टिंडे का साइज़ काफ़ी बड़ा होता है, पाँच से साढ़े पाँच ग्राम का इन किस्म का जो टिंडे का साइज़ है और चुगाई के अंदर काफ़ी आसान रहती है ये किस्म और जो इसका वज़न है वो भी काफ़ी अच्छा है। टाइम से फल और फूल लेना स्टार्ट कर देती है, जिस वजह से झुलस रोग वगैरह वगैरह इसमें नहीं आता है। सी एल सी वी और जो तेले चेपे के प्रति भी ये किस्में कामयाब है इस मसले में भी। किसान भाइयों, अगर अगली किस्म की बात करें तो अगली किस्म है प्रभात सीड की गोल्ड। ParbhatGold के नाम से जानी जाती है। ये किस्म भी आजकल किसानों के अंदर काफ़ी पॉपुलर हो रही है, काफ़ी ज़्यादा प्रगति कर रही है ये किस्म। हल्की बालू व रेतीली मिट्टी के अंदर कामयाब किस्म है। इस किस्म में तीन से चार सिंचाई की ज़रूरत पड़ती है और जो इसके पत्ते काफ़ी बड़े होते हैं, टिंडे का साइज़ भी काफ़ी अच्छा रहता है, साढ़े चार से साढ़े पाँच ग्राम तक इसका जो टिंडे का साइज़ रहता है। चुगाई में काफ़ी आसान है और हाइट जो है करीब करीब छः फुट रहती है इसकी। और तेले चेपे के और सी एल सी वी के प्रति भी सहनशील किस्म है ये, काफ़ी अच्छी किस्म है। किसान भाइयों, अगर ट्राई नहीं की तो इस किस्म को आप ट्राई कर सकते हैं। दस से ग्यारह क्विंटल एवरेज इसका उत्पादन है और अधिकतम की बात करें तो तेरह से चौदह क्विंटल इसका यील्ड आ जाता है। आ, किसान भाइयों, एक वैरायटी और रह गई है माइको की बलराज प्लस। बलराज प्लस भी काफ़ी अच्छी किस्म है। पाँच से सॉरी पाँच से छः फुट इसकी हाइट रह जाती है और बॉल का साइज़ भी इसका करीब करीब पाँच ग्राम का है, बड़े बड़े साइज़ का इसका टिंडा है। चुगाई में आसान है और जो सिंचाई से तीन से चार सिंचाई की इसे ज़रूरत पड़ती है। हाइट भी अच्छी है किसान भाइयों। रेतीली बालू मिट्टी के अंदर काफ़ी कामयाब किस्म है। बलराज ने आजकल किसानों के अंदर अपनी अच्छी पकड़ बना ली है। किसान भाइयों, ये सभी किस्में करीब करीब लगभग सेम सी है। आपने शायद देखा होगा कि जो मैंने आपको जानकारी दी है इसके अंदर लगभग सेम सी जानकारी है। किसान भाइयों, कहीं आप ये कन्फ्यूज़ ना हो जाएं कि ये सभी कॉपी है, लेकिन ये वैरायटी लगभग मिलती जुलती किस्में हैं। उन्हीं की का इन किस्मों के अंदर फ़र्क है। सभी किस्में कामयाब हैं, किसी को ये ना समझे कि ये सबसे ज़्यादा है। ठीक है, किसानों का कुछ किस्मों के अंदर विश्वास जमा हुआ है, जैसे राशि की अगर बात करें, कथा की अगर बात करें, यूएस की इक्यावन और इक्यानवे की अगर बात करें, विख्यात की अगर बात करें, तो इन किस्मों के अंदर जो किसानों का अंकुर सीड की है, अजीत सीड की है, ParbhatGold है, इन किस्मों के अंदर किसानों का थोड़ा विश्वास बन चुका है, इसलिए आप शायद हो सकता है इन किस्मों को ज़्यादा तरजीह दें। सभी किस्में अच्छी हैं, कोई किस्म इसमें आपको धोखा देने वाली नहीं है। किसान भाइयों अगर बात करें तो इन किस्मों को किस किस राज्य के अंदर लगाया जा सकता है, तो ज़्यादातर ये किस्में उत्तरी भारत के लिए कामयाब किस्में हैं। और किसान भाइयों अगर आ, बात करें कि किन किन राज्यों के अंदर ये किस्में कामयाब हैं, तो पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, गुजरात, हिमाचल सॉरी हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर, मध्य प्रदेश और वेस्ट यूपी के अंदर कामयाब हैं। ये किस्में आप इन राज्यों के अंदर बड़ी आसानी से इन्हें लगा सकते हैं और अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। किसान भाइयों बहुत सारी वैरायटियों की जो अगेती किस्में उनकी भी जानकारी दी गई है। एक बात और बता दूं, ये सभी वैरायटियां करीब करीब कॉमन सी वैरायटियां हैं और इन वैरायटियों को आप मध्यम से अगेती से मध्यम और पिछेती भी लगा सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा शायद आपका। इन किस्मों को अगेती, मध्यम और पछेती लगा सकते हैं, यानी कि ये किस्में ऑलराउंडर किस्में हैं, ऑलराउंडर कहा जाता है ऐसी किस्मों को। तो आप इन्हें ट्राई ज़रूर करें। और सभी किस्मों की और बहुत सारी जो वैरायटी है, कोई अगेती है, कोई मध्यम है, उनकी जानकारी भी हमारे चैनल पर मिल जाएगी। और आगे जो बची हुई किस्में हैं उनके बारे में भी हम वीडियो अपलोड करते रहेंगे। तो किसान भाइयों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलते हैं किसान भाइयों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी जानकारी के साथ। तब तक दीजिए इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।